बिहार सरकार के मंत्री राम सुरत राय ने एक बार फिर से बड़ बोला बयान दिया है। बहुत सारे इस्तिती है आप पाकिस्तान के लोगों से बात कर लिए से लेखते हैं। और जेडी ने एक वीडियो ट्वीट कर सताधारी जेडियो पनिशाना साधा है। दरसल पट्णा में जेडियो की एक मीटिंग थी। मीटिंग में शामिल हुए नेताओं के लिए खाने का इंतजाम भी किया गया। हैरानी की बात ये थी कि जेडियो के नेताओं के लिए जो खाना आया था वो किसी साधारन गाड़ी से नहीं बलकि एंबुलेंस से लाया गया था। जेडि ने इसी एंबुलेंस का वीडियो ट्वीट कर जेडियो पर तंच कसा है और कहा कि मरीजों के लिए भले एंबुलेंस नहीं है लेकिन नेताओं की सेवा के लिए एंबुलेंस उपलब्ध है। बीजेपी के राष्ट्री अध्यक्ष जेपी नड़्डा के सभी दलों के खत्म होने वाले बयान पर आर्जेडि ने तीखा विरोध किया है। पार्टी के नेता शिवानंद तीवारी ने कहा कि ये बयान लोखतंत्र विरोधी है तीवारी ने भी जेपी पर सम्विधान बदलने की कोशिश करने का भी आरोब लगाया जेडियू के नेता निरज कुमार ने भी जेपी नड़ा के बयान को सही नहीं बताया है निरश कुमार ने कहा कि क्षेत्रिय दल लोगों की अकांग्षाओं को पूरा करते हैं या जनता के बीच असपष्ट द्रिश्टी गोचर होना आवस्यक मुंगेर में मिड़े मील में खराब खाने की शिकायत लेकर छातर अधिकारियों की दफ्तर पहुँच गए मामला तारापुर इलाके के गोगा चक में मौजूद सरकारी विद्यालेका है जहां खराब खाने से परिशान चातराओं ने इसके खिलाफ आवास उठाने का फैसला किया और खाने की थाली लेकर S.D.O. दफ्तर पहुँच गए चातराओं की शिकायत पर अधिकारी निजाज के आदेश दिये हैं बिहार के ललित नरायन मिथिला युनिवरसिटी में एक अनोखा मामला सामने आया है जहां एक चातर को 100 नमबर की परिक्षा में 151 नमबर मिल गए हैं चातर ने जब इसकी शिकायत की तो इसे टाइपो एरर बता कर करमचारी ने अपना पलना जहाड लिया जबकि युनिवरसिटी में इस तरह की कई मामले सामने आये हैं एक चातर को शून अंक दे कर उसे अगली क्लास में प्रमोट कर दिया गया है चातरों का आरोप है कि करमचारीों के लापरवाही से उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पढ़ रहा है राश्चुपती द्रौपती मुर्मू पर कॉंग्रेस नेता अधिरेंजन चौधरी की टिपणी का सर अब जहारखंड के आदिवासी बहुल इलाकों में दिख रहा है राश्च के लाते हर्जिले के कई गाउं में लोगों ने कॉंग्रेस के नेताओं के आने पर प्रतिबंद लगा दिया है ग्रामीडों ने गाउं के बाहर वॉल राइटिंग करवाया है जिसमें कॉंग्रेस के नेताओं को गाउं में घुसने से मना किया गया है जारकंड विधान सभा की कारेवाही के दोरान शिक्षा मंतरी जगरनाथ महतो की तब बिगड़ गई आनन्फानन में महतो को अस्पताल में भरती करवाए गया है मंतरी महतो को देखने के लिए खुद मुख्यमंतरी हेमन सुरेन भी पहुचे थे मेहतो को सीने में दर्थ और सांस लेने में परिशानी महसूस होने के बाद अस्पता ले जाना पड़ा था जहां उनकी तब्यत में अबसुधार हो रहा है जारकंड हाई कोट के वकील राजीव कुमार को कोलकाता पुलिस ने गिरफतार कर लिया है राजीव कुमार के पास से 50 लाक रुपे कैश बरामत किया गया है बताया जा रहा है कि राजीव कुमार नैशनल ग्रीन ट्रेबिनल के एक केस में पैरवी के लिए कोलकाता गए थे तब ही उने गिरफतार किया गया है हालकि जारखंड पुलिस ने साफ किया है कि राजीव कुमार की गिरफतारी से उनका कोई लेने देना नहीं है